Hello friends, welcome back to my channel. तो गाइज़ HPSC ने ये क्या कर दिया, HPSC के नए नए खेल, HPSC के नए नए नियम। तो आपको काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ देखने को मिल रही है। तो आप सभी जानते हैं कि हरियाणा में पीजीटी भर्ती निकली हुई है, उन्हीं के रिगार्डिंग न्यूज है। न्यूज़ क्या है कि चार हज़ार चार सौ छिहत्तर पीजीटी भर्ती, पहले सिलेबस ऑब्जेक्टिव, अब कर दिया सब्जेक्टिव। तो आप सभी को पता है कि जो ये भर्ती की प्रक्रिया है ये एचएससी करवाता था, कंडक्ट करवाता था। अब ये जो है ये HPSC के हाथों में चला गया है और यहाँ पर HPSC क्या है कि बार बार नए नए नियम चेंज कर रहा है, नए नए रूल बना रहा है। तो पहले तो भर्ती निकाल देते हैं और फिर किसी न किसी कारण से उनको रोक देते हैं। तो ये प्रोसीजर उनका चलता रहता है। अब, अब यहाँ पर एक खेल सा चल रहा है कि पहले बोल रहे हैं कि पेपर सब्जेक्टिव होगा, कभी बोल रहे हैं कि पेपर ऑब्जेक्टिव होगा। जैसा आप सभी को पता है कि जो लगातार एग्ज़ाम का पैटर्न है वो ऑब्जेक्टिव हो रहा है, तो अब अचानक से अगर सब्जेक्टिव आएगा तो अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा निराश हो जाएंगे। तो पता भी नहीं कि ये भर्ती होगी या नहीं, मे बी हो सकती है, नहीं भी हो सकती है। तो आप सभी को पता है कि 2019 में जो भर्ती आई थी तो वहाँ पर भी जो पेपर का पैटर्न था वो ऑब्जेक्टिव था। अब यहाँ पर नए नए नियम चेंज हो रही हैं। तो HPSC का नया क्राइटेरिया बनाया है कि 50% अंक लाने ज़रूरी है और नेगेटिव मार्किंग। अब ये 50% अंक लाने वाला क्राइटेरिया ये तो आपका ख़त्म कर दिया, क्योंकि अभ्यर्थी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा निराश हो गए, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ऑब्जेक्शन किया, तो यहाँ पर 50% अंक लाने वाला क्राइटेरिया उसको तो ख़त्म कर दिया, लेकिन नेगेटिव मार्किंग का अभी भी है। अब ये नया नियम आ गया कि पेपर आपका ऑब्जेक्टिव होगा। तो देखो, आप 2-3 साल से यदि आप ऑब्जेक्टिव की तैयारी कर रहे हैं और फिर से अगर आपको बोल दिया जाता है कि सब्जेक्टिव होगा तो काफ़ी ज़्यादा निराशा सभी को देखने को मिल सकती है। ऑब्वियस बात है भाई, पता नहीं हरियाणा वालों के साथ ही ऐसा ये लोग क्यों कर रहे हैं। अब यहाँ पर जो श्वेता डुल है, सामाजिक कार्यकर्ता है, तो उसका कहना है कि पहले तो HPSC का यह तरीका ही गलत है कि पीजीटी के लिए आवेदन करने वाले सभी अभ्यर्थी एच टेट पास हैं और इसके बाद दोबारा से उनका स्क्रीनिंग टेस्ट लेना ये गलत है। दूसरी बात, 3 साल से अभ्यर्थी अगर ऑब्जेक्टिव की तैयारी कर रहे हैं, अब अचानक से इसे बदल कर सब्जेक्टिव कर दिया गया तो इस मामले में जो कैंडिडेट है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है और अचानक क्राइटेरिया बदलने के मामले में हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना होगा। हो सकता है कि भाई जो अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा निराश होकर जो हाई कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटा सकते हैं। अगर ऐसा हो गया तो ये और भी लंबा प्रोसीजर हो सकता है कि हो सकता है कि आपकी जो ये भर्ती है उसको भी रोक दिया जाए।
तो पहले तो जो सिलेक्शन है वो दो स्टेज में होता था, स्क्रीनिंग हो गया फिर इंटरव्यू होगा। अब यहाँ पर अगर तीन स्टेज हो जाती है कि पहले स्क्रीनिंग होगा, फिर सब्जेक्टिव होगा, फिर इंटरव्यू होगा, तो तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर निराशा कैंडिडेट को देखने को मिल सकती हैं। तो आपकी इस विषय में क्या राय है? क्या हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना चाहिए या जो सरकार ये कर रही है गलत कर रही है? तो जो भी आपकी राय है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.